Level of organization.
Hello friends, तो कंटिन्यू करते हैं अपने organizational behaviour के लेक्चर को। और अब हमारा टॉपिक है level of analysis in organizational behaviour. अगर organizational behaviour को हम एनालाइज करें या organizational behaviour की अंडरस्टैंडिंग डेवलप करें तो कितने लेवल्स की एनालिसिस करनी पड़ेगी हमें। पहला है इंडिविजुअल लेवल एनालिसिस, मतलब हर एक बंदा जो कंपनी में काम करता है वो उसके लिए क्या है, ह्यूमन रिसोर्स। तो हर इंडिविजुअल ह्यूमन रिसोर्स की एनालिसिस आप करोगे तो इसे हम बोलेंगे इंडिविजुअल लेवल एनालिसिस। अब उसमें क्या एनालाइज करें, एनालाइज करना होगा ह्यूमन बिहेवियर को, एनालाइज करना होगा मैनेजर्स के नेचर को, मैनेजर्स की अंडरस्टैंडिंग को, वो मैनेजर्स कैसे बात करता है। और उसमें ये भी हमें समझना है कि ह्यूमन जो है वो हर बंदा एक दूसरे से अलग है और organization हर एक बंदे से बन के मिल के बनता है। तो organization किससे बना है, लोगों से मिला है। हर एम्प्लॉय जो organization में काम करता है वो स्टडी ऑफ organizational behaviour का पार्ट कहलाता है। ठीक है, तो अब वो कौन सी चीज़ें हैं, किसी बंदे को अगर आपको जांचना है, किसी बंदे बंदे के बारे में जानना है, एनालिसिस करनी है, तो आप क्या चेक करोगे, उसकी पर्सनैलिटी, वैल्यूज, उसकी मान्यताएं क्या, उसका एटीट्यूड क्या है, पॉजिटिव एटीट्यूड या नेगेटिव एटीट्यूड है, और या फिर प्रोसेस में ये हम उसका चेक करेंगे परसेप्शंस, वो कैसे अपनी मान्यताएं बनाता है, उसकी थॉट प्रोसेस क्या है, लर्निंग, उसके सीखने का attitude, motivation of individual employee, क्या उस कंपनी में काम करने वाला हर एक बंदा मोटिवेटेड फील करता है, तो हम कहेंगे कि हाँ ये कंपनी अच्छी है या organizational behaviour में वो कंपनी पास होगी। तो हमने देखा इंडिविजुअल लेवल एनालिसिस। फिर है ग्रुप लेवल एनालिसिस। तो ग्रुप लेवल में क्या देखेंगे, किसी टीम का देखेंगे। तो यहाँ पे इंडिविजुअल एम्प्लॉय है वो किसी ना किसी ग्रुप में काम कर रहा है, किसी ना किसी टीम में काम कर रहा है। तो जब हम टीम लेवल पे देखेंगे तो ये देखेंगे कि एम्प्लॉयज़ क्या एक्सपेक्ट करते हैं हम एक ग्रुप में काम करें तो। आप क्या एक्सपेक्ट करते हो अगर आपको किसी टीम में काम करने को मिले, तो भाई टीम वर्क हो, टीम में सब एक दूसरे के साथ दें, टीम में एक अच्छे लेवल की पॉलिटिक्स हो, बैड लेवल की टीम पॉलिटिक्स या नहीं हो, हर organization में कुछ ना कुछ पॉलिटिक्स चलती है। तो यहाँ पे हम ये देखेंगे कि टीम वर्क कैसा है, पावर पॉलिटिक्स कैसा है, ग्रुप डायनामिक्स कैसे, ग्रुप्स की डिवाइड कैसे करते हैं, ग्रुप में किस टाइप के डेवलपमेंट होती है इंडिविजुअल एम्प्लॉयज़ की। तो यहाँ पे हम सबसे पहले इंडिविजुअल लेवल की एनालिसिस, फिर ग्रुप लेवल की, और फिर आ जाता है टोटल ऑर्गेनाइजेशनल लेवल पे।
तीसरा आ जाता है ऑर्गेनाइजेशनल लेवल एनालिसिस। इसको हम बोलते हैं मैक्रो लेवल एनालिसिस। माइक्रो क्या होता है? बहुत ही छोटे स्तर पे, और मैक्रो बड़े लेवल पे। यहाँ पे हम देखते हैं कि सारी टीम्स मिलके ऑर्गेनाइजेशनल का स्ट्रक्चर कैसा बनाते हैं। अब मान लेते हैं प्रोडक्शन डिवीजन है, पैकिंग डिवीजन है, स्टिचिंग डिवीजन है, मान लेते हैं किसी मैन्युफैक्चरिंग स्ट्रक्चर, मार्केटिंग डिवीजन है, तो ये सब मिलके ही तो बन रहे हैं ऑर्गेनाइजेशनल ऑर्गेनाइजेशन, और उस सब टीम की स्टडी का एनालिसिस organizational behaviour का पार्ट है। तो they together from the culture, form the culture, ये सारे मिलके किसी ऑर्गेनाइजेशन का क्या बनाते हैं? कल्चर बनाते हैं। The organisation level analysis consist, जब हम किसी ऑर्गेनाइजेशन लेवल की एनालिसिस करें तो उसमें स्टडी किसकी की जाती है? कल्चर की की जाती है। उस ऑर्गेनाइजेशन में क्या सा कल्चर, वर्क कल्चर कैसा है, क्लाइमेट, क्रॉस कल्चर एनालिसिस, कि वहाँ पे ये भी देखना है कि वो ऑर्गेनाइजेशन दूसरे ऑर्गेनाइजेशन से उसका क्या कंपटीशन है, वो मार्केट में कैसे ऑपरेट करती है। For example, it has been observe that employees often resist change. हमने अक्सर देखा है कि एम्प्लॉय जो वो बदलना नहीं चाहते खुद को, कुछ नया प्रोसेस आगे उसे अडॉप्ट नहीं करना चाहते। रेसिस्ट चेंज मतलब चेंज को नकार देते हैं एक तरीके से। And change is an inevitable process, और आपको पता है जो बदलाव है वो प्रकृति का नियम है, प्रोसेस है ये। तो अपर जो organizational behaviour है वो हेल्प करता है कि ऐसे चीज़ों को डील करने में, ताकि इस ईजिली स्मूथ प्रोसेस, इस ईजिली जो चेंज का जो प्रोसेस है वो स्मूथली किया जा सके। तो ये हमने तीन टाइप की एनालिसिस देख ली। आगे है challenges and opportunities in organizational behaviour. Organizational behaviour में क्या-क्या चैलेंजेस हैं और क्या-क्या अपॉर्चुनिटीज हैं, तो हम यहाँ से देखते हैं। Following are emerging challenges where the understanding of organizational behaviour could provide a solution to the manager. कुछ यहाँ पे चैलेंजेस दिए गए हैं organizational behaviour के जो कि मैनेजर को प्रोवाइड करते हैं सॉल्यूशंस। वो कौन-कौन से हैं? पहला, enabling leaders to lead in a VUCA world. VUCA world मतलब क्या है? वोलेटाइल, मतलब जहाँ पे बहुत ही, अ, चीज़ें, बहुत ही ग्राफ जो है किसी भी चीज़ का अप डाउन होता रहता है, स्टेबल नहीं है, अनसर्टेन, अनिश्चित सिचुएशन है, कॉम्प्लेक्स, बहुत ही टफ है, और एम्बिगुअस में तो कुछ क्लियर नहीं है। तो ऐसी सिचुएशन में भी जो लीडर्स हैं, जो मैनेजर्स हैं, वो लीड कैसे करेंगे, लीड कैसे करेंगे, तो वो एक चैलेंज बनता है। तो यही है कि लीडर्स एक वूका वर्ल्ड में कैसे लीड कर पाएंगे जहाँ पे चीज़ें सर्टेन नहीं है, जहाँ पे चीज़ें बहुत ही वॉलेटाइल है, बहुत ही अलग सिचुएशंस हैं, कॉम्प्लेक्स है, क्लियरिटी नहीं है। तो जहाँ पे अनप्रेसिडेंटेड चैलेंजेस आ, कुछ भी आ सकता है भाई, बहुत ही आ, मतलब पता नहीं है कि किस टाइप का चैलेंज आ सकता है, तो उसे ऐसी सिचुएशन में जो ट्रेडिशनल लेवल की जो पहले की जो लीडरशिप हुआ करती थी वो फेल हो जाएगी। इसीलिए आज के मैनेजर को इन सब चीज़ों से निपटना आना चाहिए। तो यही चैलेंज है कि वुका वर्ल्ड में मैनेजर्स कैसे लीड करेंगे, तो वो हम कैसे करेंगे? माइंडफुलनेस से, अपना दिमाग पूरा अप्लाई करने से। लीडर्स को वो सारी एबिलिटी आनी चाहिए जो खुद को शांत रख पाए, प्रेजेंट में रह पाए, डेवलप कर पाए क्लियर थिंकिंग, जिससे हम एक्सटर्नल कंडीशंस या बाहरी वातावरण या अपने आप को भी मैनेज करना सीखें। अगर आप खुद को ही मैनेज नहीं कर रहे हैं तो किसी organization में जाके लीडर कैसे बनेंगे, organization में टीम को कैसे मैनेज करेंगे? तो ये सारा पार्ट यहाँ पे आता है, ये चैलेंज है। Second, agility and the game of teams. क्या टीम भी इफेक्ट करती है किसी organization को कि ये कैसी टीम बना रखी है, या उस टीम का क्या वर्क कल्चर है, उस टीम का क्या इफेक्ट, जो उस टीम का जो एटीट्यूड है, उस टीम का काम करने का तरीका है, क्या किसी organization के लिए मुश्किल हो सकता है? Yes, with the increasing need of organization to become more agile, मतलब एडेप्टिव नेचर होना चाहिए, ज़्यादा ही तुरंत किसी चेंज को अडॉप्ट कर ले। Teams are becoming the foundation of organization, या अच्छी टीम किसी भी organization के फाउंडेशन होती है। जैसे कि सिस्को एक कंपनी है, for example, already has more than twenty thousand teams. बताइए, सिस्को एक organization है, इसमें बीस हज़ार से ज़्यादा टीम है, तभी वो इतनी अच्छी कंपनी है। तो now with people sitting on many teams simultaneously, agile teaming as a work practice requires agile mind. Agile mind जो बहुत ही एक्टिव दिमाग है, बहुत ही अच्छे तरीके से फोकस कर पाते हैं। वी एंड आर, वो आई में बिलीव नहीं करते, मैं, वो हमेशा वी की बात करते हैं और आवर में बात करते हैं, वो मी एंड माई की बात नहीं करते हैं। उनके लिए मी और माई प्रायोरिटीज नहीं आती हैं, जो हमेशा वी, हम और हमारी प्रायोरिटी की बात करता है, वो ऐसी टीम अच्छी होनी चाहिए, ऐसी टीम अच्छी होती है। Now the pace of forming to performing and team disbanding has now become a strategy. अच्छी टीम जो पूरे तरीके से माइंडफुलनेस है, डिफ़ॉल्ट तरीके से वो all about me thinking pattern को कम करते हैं, ऑटोमेटिक कम करते हैं, हैबिचुअल को कम ध्यान रखते हैं वो, बल्कि माइंडफुलनेस जो कि अच्छे तरीके से हम ऐसी सिचुएशन को या नए टीम मेंबर्स को कैसे बात करें, नए काम को कैसे एक्सेप्ट करें, नए प्रोजेक्ट को कैसे लें, नए तरीके कैसे निकालें, ये जो टीम होती है इस टाइप की जो नेचर्स की टीम, वैसी टीम ही अच्छी कहलाती है और ऐसा टीम बनाना बहुत चैलेंजिंग है। कई लोग तो इसमें ये बोल, या कई अक्सर मैनेजर ये होते हैं, यार जितना सिखाने में समय लगेगा किसी को, किसी को डेवलप करने में समय लगेगा, इससे हम, हम ही ज़्यादा काम कर ले तो ये, या हम ही कर ले, तो ये ट्रेडिशनल टाइप है। आपको किसी को टीच करना ही पड़ेगा, किसी को बताना ही पड़ेगा, नए टीम मेंबर को डेवलप करना ही पड़ेगा।
Now responding to globalization, globalization तो पता है हमें कि भाई ग्लोबलाइजेशन की वजह से जो पूरा का पूरा वर्ल्ड है वो एक वर्ल्ड एक मार्केट बन गया है, मतलब ग्लोबल विलेज, पूरा का पूरा जो वर्ल्ड है वो क्या है, एक गाँव है, एक शहर है। तो यहाँ पे जो मैनेजर्स हैं उनको ग्लोबल इश्यूज पे भी ध्यान देना है, ग्लोबली कैसी चीज़ें बदल रही हैं, ग्लोबली इकोनॉमिक्स इन ग्लोबल जो है इकोनॉमी कैसे इफेक्ट कर रहा है, किसी यूएस की इकोनॉमी या यूएस में अगर इन्फ्लेशन होता है या यूएस में अगर जो मंदी आ जाती है, इन मंदी आती है, मंदी को क्या कहते हैं? यूएस में, मंदी को क्या कहते हैं, मंदी को इंग्लिश में, एक सेकेंड, अभी हमने इसको अखबार में डेली पढ़ते हैं, क्या बोलते हैं,
The production process of undertaking
इन्फ्लेशन तो महंगाई होती है, मंदी जो आ जाती है इकोनॉमी में, रिसेशन यार, रिसेशन, हाँ। तो अगर यूएस का रिसेशन क्या इंडिया को इफेक्ट करता है, तो ये सब तभी पॉसिबल है ना जब आप हर चीज़ के बारे में नॉलेज रखेंगे या हर चीज़ को कैसे रिस्पॉन्ड करना है। तो यहाँ पे एक है company hire employees from other countries due to the cost of labour. Company hire करती है लोगों को अलग कंट्री से, लेबर कॉस्ट कम होती है, लाइक एप्पल हायर करती है, है ना। Most Apple employees are not from the US. तो ये कैसे हो रहा है? क्योंकि यूएस ने एनालाइज किया पूरे दूसरे एरियाज़ के भी कि वहाँ पे लेबर कितना अवेलेबल है। तो आपको भी ऐसे ही मैनेज करना होगा, सोचना होगा कि आपके प्रोडक्ट आपकी कंपनी के लिए क्या बेनिफिशियल है और कौन सा इलाका कहाँ का, उसके लिए फिर कैसे कल्चर को मैनेज करेंगे, एम्प्लॉय का अलग सोचना होगा, कैसे अच्छे तरीके से काम कर पाएंगे अदर कंट्रीज में, इन सब को समझना पड़ेगा। आप देखते हैं कि सुजुकी बाहर की कंपनी यहाँ पे इंडिया में मारुति के साथ मिलकर काम करती है, कल्चर भी अलग है, लोकेशंस भी अलग हैं, हर सारी चीज़ें अलग, बट ग्लोबलाइजेशन का असर है कि सब एक दूसरे के साथ सीखते हैं। तो मैनेजिंग वर्क फोर्स डाइवर्सिटी, मतलब वर्क फोर्स डाइवर्सिटी का मतलब यह है कि आप एम्प्लॉय में जो जेंडर को लेकर कुछ ऐसा नहीं सोचेंगे कि ये मेल है इसलिए ये कर पाएगा, ये फीमेल है ये नहीं कर सकती, या इस टाइप की जो रेसिस्ट वाली जो चीज़ें होती हैं वो नहीं, मतलब आपको एक, एक समान बिहेव रखना पड़ेगा वर्कफोर्स में। Differences, similarities between employees in terms of मतलब कि gender, ethnicity, race, sexual orientation, age, values, इन लोग इन सब चीज़ों को लेकर आप कमेंट नहीं कर सकते, इन सब चीज़ों के बेस पर आप डिसीजन नहीं ले सकते, सबको बराबर देखना होगा। तो organization जो है वो ग्लोबली अब ऐसी चीज़ों में डील करती है कि हम जेंडर में भेदभाव नहीं रखते, ठीक है, हम सेक्सुअली ओरिएंटेशंस मतलब कि ये नहीं देखते हैं कि भाई कौन किस एज का है, कौन किस उस तरीके से किस बैकग्राउंड से बिलोंग करते हैं, किसकी क्या वैल्यू, ये मैटर नहीं करता है। सबको हम एसेंशियल मानते हुए ग्लोबलाइजेशन ये मतलब अपनी organization कस्टमर्स की जो ज़रूरत है उसको पूरा करने पे फोकस करती है, ताकि जो सब एक साथ मिलके काम करेंगे, अलग-अलग जगह के लोग भी काम करेंगे। जैसे हम बोलते हैं इंडिया में डाइवर्सिटी है, डाइवर्सिटी क्या है, अलग-अलग धर्म के लोग रहते हैं, अलग-अलग मान्यताएं, अलग-अलग खुशी से रहते हैं, एक दूसरे के साथ अपनी चीज़ें शेयर करते हैं। तो यहाँ भी अलग-अलग इनोवेटिव आइडियाज़ हमारे पास एम्प्लॉयज़ के थ्रू आते हैं, जिससे कंपनी फॉलो कर सकती है। तो यहाँ पे it is difficult to resolve conflict as people. तो मुश्किल क्या है, अगर अलग-अलग लोग एक साथ आ जाते हैं तो कई बार आपने देखा होगा कि छोटी-छोटी बात पे भी लड़ाई लगने करने लग जाते हैं, किसी की मान्यताएं अलग है, किसी का विश्वास अलग है, रिलीजन अलग है, और एथनिसिटी भी किसी के अपने अपने थॉट प्रोसेस पे डिपेंड करते हैं। किसी के लिए ये एथिक्स है, किसी के लिए एथिक्स नहीं है, किसी के लिए मॉरल वैल्यूज है, किसी के लिए नहीं है। तो ये इसको मैनेज करना भी मुश्किल है। फिर है इम्प्रूविंग कस्टमर सर्विस। आजकल एक सेटिस्फाइड कस्टमर होना बहुत ज़रूरी है। अगर सेटिस्फाइड कस्टमर है कंपनी के पास, वो दस कस्टमर को भी लेके आएगा, तो अब कस्टमर को सेटिस्फाई कैसे करें, आफ्टर सेल्स सर्विसेज कैसे दें, इस पे भी फोकस करना होगा। तो कस्टमर की सेटिस्फैक्शन भी बहुत चैलेंजिंग है। अगर एम्प्लॉयज़ का एटीट्यूड और बिहेवियर अच्छा नहीं है तो तुरंत वो बोल सकते हैं ये कंपनी अच्छी नहीं है। तो किसी भी कंपनी के लिए कस्टमर क्या है, भगवान जैसा है, क्योंकि वही तो उस कंपनी को बिजनेस ला के दे रहा है, ठीक है। तो उस कस्टमर की सर्विस को इम्प्रूव करना एक चैलेंजिंग रहता है। ना वर्किंग इन नेटवर्क organization, मतलब एम्प्लॉय को एक दूसरे से कनेक्ट होके, डिस्टेंस चाहे कहीं भी हो, जैसे कि लॉकडाउन की वजह से अब हाइब्रिड मॉडल हो गया है, कुछ दिन घर बैठ के काम करो, वर्क फ्रॉम होम करो, कुछ दिन ऑफिस में जाके काम करो। तो ऐसे में आप एक दूसरे से कोऑर्डिनेट कैसे करोगे, एक दूसरे से कोलैबोरेट कैसे करोगे, काम कैसे होगा, तो वो नेटवर्किंग को समझना, ये सारा का सारा है कि कैसे हम नेटवर्क में काम करें, कैसे नेटवर्क में रह के हम काम करें, कैसे वर्चुअल प्लेटफॉर्म को समझे और मैनेजमेंट या मैनेज करें अलग-अलग स्किल्स को जो वर्चुअली काम करने में हेल्प करे। तो ऐसे स्किल को डेवलप करना, ऐसे और फिजिकली प्रेजेंस नहीं है फिर भी हमारा काम हो रहा है, इस टाइप की जो थॉट प्रोसेस को डेवलप करना किसी भी organization के लिए थोड़ा सा चैलेंजिंग रहता है। Helping employees in work life balance. Work life balance क्या होता है कि आप अपनी पर्सनल लाइफ को का इफ़ेक्ट आपके काम में नहीं आ रहा है और आपके काम का इफ़ेक्ट आपकी पर्सनल लाइफ में नहीं आ रहा है। तो जिसने भी वर्क लाइफ बैलेंस को अच्छे से समझा है तो वो एम्प्लॉय मोटिवेटेड फील रहेगा या वो एम्प्लॉय पॉजिटिव रहेगा, तो उसकी जो प्रोडक्टिविटी है, उसकी जो एनर्जी है किसी भी कंपनी के काम में ज़्यादा लगेगी। अगर वो अपने लाइफ, पर्सनल लाइफ से परेशान है तो वो कभी भी कंपनी में अपना हंड्रेड परसेंट आउटपुट नहीं देगा। तो अब किसी भी बंदे को अगर पर्सनल लाइफ के लिए क्वालिटी टाइम चाहिए फैमिली के लिए, तो आप क्या करोगे?
लॉन्ग वर्किंग आवर्स कम रहेंगे। अगर ज़्यादा वर्किंग आवर्स रहेंगे तो उसके वर्क लाइफ कॉन्फ्लिक्ट बढ़ जाएंगे, खुद के उसके पर्सनल प्रॉब्लम बढ़ेंगे। इसीलिए वर्क लाइफ बैलेंस करना, वर्क लाइफ स्ट्रेस को मैनेज करना भी आज के लिए बहुत चैलेंजिंग है। Creating a positive work environment, positivity, हर जगह पॉजिटिविटी की बात आती है, मोटिवेशन की बात आती है। तो पॉजिटिव जो वर्क एनवायरनमेंट है, आप भी वहाँ पे काम करना चाहोगे जहाँ पे हर कोई पॉजिटिव बातें करता है, एक दूसरे की नेगेटिविटी पे ध्यान नहीं देते, एक दूसरे के बारे में नेगेटिव बातें नहीं करते। तो एम्प्लॉय की वीकनेस और जो एम्प्लॉय के अंदर होती है ना कोई वीकनेस, उस वीकनेस को फोकस नहीं किया जाता है, जबकि उसकी स्ट्रेंथ पर ध्यान ज़्यादा दिया जाता है। वीकनेस को ओवरकम करने में कंपनी हेल्प करती है, organization या टीम हेल्प करती है। तो ऐसे सिचुएशन को हम कह सकते हैं कि यहाँ पे पॉजिटिव वर्क एनवायरनमेंट है। लेकिन हमेशा पॉजिटिव रहना, पॉजिटिव है, जब हम खुद अपनी लाइफ में पॉजिटिव नहीं रह पाते तो वहाँ पे पॉजिटिव वर्क एनवायरनमेंट क्रिएट करना कितना टफ हो जाता होगा। इसीलिए मैनेजर को ये सीखना पड़ेगा कि आप एम्प्लॉय की स्ट्रेंथ पे फोकस करें, ना कि उसकी वीकनेस पे। Improving ethical behaviour, ethical behaviour कि मतलब किसी की मॉरल वैल्यूज कुछ और, मॉरल ग्राउंड कुछ और हो सकता है, या मॉरल हम हम बचपन से क्या सीखते आ रहे हैं। कई बार क्या होता है एथिक्स और एथिक्स और मॉरल में डिफरेंस क्या है। एथिक्स वो होती है जो सोसाइटी ने बना दिया और सोसाइटी ने डेवलप करके एक सेट ऑफ रूल बना दिया, अब यही एक लॉ बन गया और उसको मानना है, तो वो एथिक्स कहलाता है। लेकिन मॉरली ये होता है हम जानते हैं कि यार ये जो हो रहा है ना ये गलत हो रहा है, तो मॉरली हमारे थॉट प्रोसेस कुछ अलग हो सकते हैं और एथिकली कुछ और हो सकता है। तो यही है कि कई बार एथिकल बिहेवियर को डेवलप करना है। It is not that employee always want to do something consider wrong और moral ground for their benefit. कई बार एम्प्लॉय क्या करता है, ऐसा सोचता है, ऐसा करना चाहता है जो कि मॉरली गलत है, बट फिर भी उसको समझाना कि क्या राइट है, क्या एथिकली क्या कंपनी के लिए ठीक है, क्या राइट है, क्या रॉन्ग है। जैसे बचपन में हर किसी को बताया जाता है ये सही है, ये गलत है, ये करना पाप है, इस टाइप से चीज़ें ना। तो यहाँ पे भी एक, क्योंकि कंपनी ग्रुप में काम करती है तो सबके बंदों के, सभी ग्रुप के एथिकल बिहेवियर को मैनेज करना, सही गलत समझाना एक चैलेंजिंग रहता है। इकोनॉमिक प्रेशर, कोविड नाइन्टीन की वजह से एम्प्लॉयज़ को मैनेज करने में हेल्प हो गई, मतलब सॉरी कोविड नाइन्टीन की वजह से जो एम्प्लॉयज़ हैं उनको मैनेज करने में बहुत प्रॉब्लम हुई, क्योंकि कई लोग उस टाइम पे कईयों की जॉब चली गई, कईयों को कोविड हो गया, कई कंपनीज बंद हो गई, कई कंपनीज एम्प्लॉय का मोटिवेशन बहुत डाउन हो गया क्योंकि कंपनीज के पास इतना पैसा नहीं था, तो इंक्रीमेंट नहीं हुए, कंपनी कॉस्ट कट करने लग गई, वर्कफोर्स को कम करने लग गए, सैलरी कम देने लग गए। तो ऐसी सिचुएशन में जो एक बैड टाइम था इकोनॉमिकली, तो ऐसे सिचुएशन को कैसे मैनेज करें, इकोनॉमिक प्रेशर हमेशा रहेगा, तो इस चीज़ को भी यहाँ पे एक चैलेंजिंग पार्ट में रखा है।
फिर है managerial implication. The following are the implications for the managers. Managers के लिए और क्या चीज़ें आ जाती हैं, जैसे कि ह्यूमन बिहेवियर इज कॉम्प्लेक्स, वो तो जानते ही हैं हर बंदे का जो बिहेवियर है वो अलग अलग है, कॉम्प्लेक्स है। एंड जब हम फैमिली में भी रहते हैं तो फैमिली में अगर पाँच मेंबर है तो सबके बिहेवियर को हम अलग अलग बोलते हैं, सबका अलग है, तो it is challenging to generalize human behaviour. तो बहुत मुश्किल है, बहुत मुश्किल है ह्यूमन बिहेवियर को मैनेज करना। तो some provides insight of understanding and generalizing human behaviour, most of them are earn. भाई किसी भी ह्यूमन बिहेवियर को समझना बहुत ही काफ़ी मुश्किल काम है और कई बार गलती कर लेते हैं हम इसको समझने में, तो ये एक चैलेंजेस है मैनेजरियल के लिए। वो organization के लिए था, ये मैनेजर्स के लिए। Manager often try to use intuitions, manager हमेशा अपनी इंट्यूशन, मुझे सिक्स सेंस मेरा ये कहता है, नहीं, अपनी आइडिया अपनी फीलिंग के बेस पे बातें करता है, अपनी फीलिंग के बेस पे वो रिलेशनशिप डेवलप करता है, तो फीलिंग कई बार इनकरेक्ट डिसीजन भी तो करवा सकती है। इसीलिए फैक्ट पे फैक्ट पे फोकस करो, ना कि इसके वो अपनी मान्यता पे, अपने आइडिया पे, अपने इंट्यूशंस पे, मेरा सिक्स सेंस ये कह रहा है, इस टाइप की चीज़ें नहीं होनी चाहिए। Manager should learn interpersonal skill. Interpersonal skill में आ जाता है सॉफ्ट स्किल, जैसे कि किसी से दया की भावना रखना, कम्युनिकेट करना अच्छे से, लीडर स्किल, आप अच्छा लीडर बन पाओ। जितना टेक्निकल स्किल जरूरी उतना ही ये सब इंटरपर्सनल स्किल होना भी बहुत ज़रूरी है, तो ये भी एक चैलेंजिंग ही है। फिर अब वर्क एनवायरनमेंट इज चेंजिंग, भाई वर्क एनवायरनमेंट बार बार बदलता ही तो रहेगा, क्योंकि टेक्निकल कॉन्सेप्चुअल स्किल अपग्रेड होती चली जाती है। मैनेजर्स को खुद को अपडेट करना है, तो ये भी उसके लिए चैलेंजिंग है। और concept of organizational behaviour could provide various insight that could help a manager resolve conflict. Organizational behaviour का जो कॉन्सेप्ट है वो मैनेजर्स को बहुत सारी चीज़ों में एनालिस करने में हेल्प करती है, जिससे कॉन्फ्लिक्ट हो, मतलब मतभेद हो किसी चीज़ को, उसको रिजॉल्व किया जाए, वर्क लाइफ बैलेंस इंप्रूव कर पाए और स्ट्रेस को कम किया जाए, स्ट्रेस को ख़त्म किया जाए। तो इस तरीके से हमने इस चैप्टर को फिनिश कर दिया है। उम्मीद करता हूँ कि आप लोगों को समझ में आया होगा। मैंने कोशिश की है एक्सप्लेन करने की कि अगर आप फर्स्ट टाइम इस चैप्टर को पढ़ रहे होंगे तो आपको आइडिया लग जाएगा कि हाँ यार ये चैप्टर कहता क्या, ये चैप्टर हमें सिखाने की क्या कोशिश कर रहा है। ठीक है, तो दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में, हम लेसन नंबर टू शुरू करेंगे और पढ़ेंगे पर्सनैलिटी के बारे में। तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।